आज की यह video BA second semester education यानी शिक्षा शास्त्र की महासंग्राम होने वाली है। जिन जिन भी स्टूडेंट को आने वाले दिनों में बीए सेकेंड सेमेस्टर एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र का पेपर देना उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि महासंग्राम का मतलब यही हुआ कि आपकी जो परीक्षा में प्रश्न आएंगे वो लगभग लगभग 90% जो प्रश्न है इसी वीडियो से आएंगे, क्योंकि इस वीडियो में मैंने पूरा का पूरा जो समावेश है वो इंक्लूड कर दिया है। इसलिए इस वीडियो का नाम है महासंग्राम, क्योंकि जितने भी प्रश्न बनेंगे वो सब यहीं पे आएंगे, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो पिछले सालों में कई बार पूछे जा चुके हैं, उसका क्वेश्चन भी है, उसके उत्तर भी हैं, प्लस इस बार जो क्वेश्चन आने वाले हैं उनको मद्देनजर मतलब मद्देनजर रखते हुए आप सभी के लिए हमने क्वेश्चन तैयार किए हैं। तो ध्यानपूर्वक अगर आप वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो आपको मैं भरोसा दिला रहा हूँ परीक्षा में आपको कोई भी फेल नहीं कर सकता, क्योंकि कल मैंने वीडियो अपलोड की थी हिंदी की, जो जो मैंने क्वेश्चन बताए थे फाइनली वही परीक्षा में पूछे गए थे और सेम टू सेम वैसे ही आज भी होने वाला है। जिन जिन स्टूडेंट को पास होना है वो जानना चाह रहे हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन परीक्षा में आएंगे, उनका उत्तर तैयार करना है, तो वीडियो को कंप्लीट देखेंगे। अगर एक भी बीट मिस करेंगे तो आपको बाद में पछताना पड़ेगा। यार परीक्षा में पास होना तो कम से कम 15 से 20 मिनट तो निकाल ही लीजिए कम से कम। हम आपको बताने वाले कोई बताएगा नहीं पूरे यूट्यूब पर, ठीक है। चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। पहले मैं आपको एक मॉडल पेपर प्रस्तुत कर देता हूँ जो कि पिछले साल का है, 2022 का है, 23 का है, कोई मतलब नहीं है, लेकिन मेन आपको ध्यान देना है क्वेश्चन पे, ठीक है। ये एक मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर मैं आप लोगों की समस्त प्रस्तुत इसलिए कर दे रहा हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए, आपको पता चल जाए कि जो आपका शिक्षा शास्त्र का जो पेपर होने वाला है वो किस प्रकार का आएगा, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के आएंगे। ये आपका पूरा का पूरा एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एक मॉडल पेपर प्रस्तुत कर दिया है, क्वेश्चन पेपर प्रस्तुत कर दिया है। और ऐसे ही पेपर आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा जब भी आप पेपर देने जाएंगे। सब्जेक्ट आपका देखिए, वर्ष आपका फर्स्ट ईयर है, सेमेस्टर आपका सेकेंड है, और सब्जेक्ट एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र है, प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है development and challenges of India educational system. तो जितने भी क्वेश्चन होंगे development and challenge of India educational system से जुड़े होंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। दो घंटे का समय मिलता है, पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है और अति लघु उत्तर, लघु उत्तर, दीर्घ उत्तर क्वेश्चन, तीन प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। ये पूरे के पूरे क्वेश्चन इनको आपको ध्यान दे लेना है। हम बढ़ेंगे जहां पर क्वेश्चन आंसर मैंने तैयार किए उनकी ओर, ठीक है। बाकी ये मॉडल पेपर आप लोग अपने अनुसार इन सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लीजिएगा क्वेश्चन बैंक से, इंटरनेट से। अगर कुछ भी नहीं है तो उसका भी जुगाड़ मैं आपको बता दे रहा हूँ कि कहाँ से मिलेगा, लेकिन पहले जान लेते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर पहले बढ़ते हैं जो आप लोगों के लिए तैयार किया है हमने। बहुत ही हार्ड वर्क करके ये वीडियो बनाई गई है, तो इसमें क्वेश्चन आंसर दोनों इंक्लूडेड हैं। जैसे कि क्वेश्चन आपको इस प्रकार देखने को मिलेगा आपके एग्जाम में कि बौद्ध युगीन शिक्षा की विशेषताएं बताइए, यानी कि बुद्ध बौद्ध के समय की, बौद्ध युग की जो शिक्षा की क्या विशेषताएं थी उनके बारे में लिखना है। तो इसका उत्तर लिखेंगे ध्यान से कि यह शिक्षा प्राथमिक स्तर से लेकर उच्च स्तर तक की शिक्षा प्रदान की जाती थी, यानी कि बौद्ध युगीन की जो शिक्षा थी, ठीक है, उसमें क्वालिटी ये थी कि शुरुआत से लेकर यानी कि बेसिक से लेकर और स्ट्रॉन्ग यानी कि हाई लेवल तक की जो शिक्षा है वो दी जाती थी। कहने का मतलब है कि कक्षा एक से लेकर आप लोग बोल सकते हैं कि एमए तक, ठीक है, एक तरीके से बोल सकते हैं, ओके। तो यह शिक्षा प्राथमिक यानी छोट मतलब बेसिक से लेकर स्तर से लेकर उच्च स्तर तक शिक्षा प्रदान की जाती थी। और दूसरी विशेषता ये हो गई कि शिक्षा के लिए मठों में प्रवेश के लिए प्रवाज्य संस्कार होता था। जैसे कि अब आप आज के ज़माने में पहले आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होता है, ठीक वैसे ही पहले क्या होता था, एडमिशन के लिए स्कूल में प्रवेश के लिए प्रव्रज्या संस्कार होना ज़रूरी था, ठीक है। तो ये था दूसरी विशेषता। तीसरी कि शिक्षा समाप्ति पर उपसंपदा संस्कार होता था, यानी कि जब आप शिक्षा ग्रहण कर होते थे तब आपको एक संपदा संस्कार से गुजरना पड़ता था, यानी संपदा उपसंपदा संस्कार होता था, ठीक है। एक पैटर्न था, सिस्टम था, जो कि शिक्षा समाप्त होने के बाद ही कराया जाता था। अगली विशेषता है कि अध्ययन काल बीस वर्ष का होता था, जिसमें आठ वर्ष प्रव्रज्या व बारह वर्ष उपसंपदा का समय होता था। यानी कि जो बौद्ध युगीन की शिक्षा थी उसमें बीस वर्ष तक ही शिक्षा दी जाती थी, यानी कि बीस वर्ष के होने के बाद आप उसमें नहीं रह सकते थे। मतलब कि एक मठ था जो एक तरीके से स्कूल जिसको बोलते हैं, तो बीस वर्ष तक के ही बच्चों को उसमें अध्ययन कराया जाता था, इसमें से आठ वर्ष प्रव्रज्या के थे और बारह वर्ष उपसंपदा का समय होता था, ठीक है, जो कि एक संस्कार का नाम है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे बौद्ध युगीन शिक्षा की विशेषताओं के बारे में। अगला प्रश्न है कि प्राचीन भारतीय शिक्षा के क्या उद्देश्य थे? तो जो पहले का भारतीय शिक्षा थी उसके क्या क्या उद्देश्य थे, जैसे कि इस समय के, जैसे कि आप बीए कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, एमए कर रहे हैं, तो आपका कोई ना कोई उद्देश्य होगा। इसी तरह पुराने समय में कोई अगर दसवीं कर रहा, बारहवीं कर रहा है, फिर ठीक है, जो गुरुकुल होता था उसमें जाते थे बच्चे, ठीक है, शिष्य, तो उनका क्या उद्देश्य था वो आपको लिखना है। पहले के समय की जो शिक्षा थी उसका क्या उद्देश्य था। तो उत्तर लिखेंगे, प्राचीन काल की शिक्षा का उद्देश्य संस्कृत का संरक्षण तथा हस्तांतरण करना भी था। उस समय रहन सहन, खान पान, रीति रिवाज और मूल्य सभी धर्म पर आधारित थे। ध्यान से सुनेंगे, उस समय का जो रहना सहना था, खान पीन था, जो रीति रिवाज सिस्टम था, पैटर्न था, ठीक है, और मूल्य, ये सभी किस पे थे? धर्म पर आधारित थे, ठीक है, ओके। और गुरुकुलों की कार्य प्रणाली धर्म प्रधान थी, यानी कि जो गुरुकुल, जैसे कि आज स्कूल हो रहे हैं, ठीक है, वैसे पहले गुरुकुल थे, तो गुरुकुल में बच्चों को जो वहाँ के उनके गुरु होते थे वो शिष्य को पढ़ाते थे, ठीक है, यानी कि घर से बाहर रहकर। तो वही गुरुकुलों की कार्यप्रणाली धर्म प्रधान थी, यानी कि सबसे पहले उनको क्या था, धर्म, धर्म सबसे पहले प्रायोरिटी मानते थे। प्रथम स्थान पर जो पहले का शिक्षा था वो धर्म को मानता था, उसके बाद ही अन्य चीज़ें थी। तो वही बताया जा रहा था, बताया जा रहा है कि गुरुकुलों की जो पहली जो पैटर्न है या फिर पहला जो प्रायोरिटी देते थे वो धर्म को देते थे, यानी कि धर्म मुख्य था।
छात्रों को वेद मंत्र सिखाना, यानी कि जो स्टूडेंट थे, जो शिष्य थे, उनको वेद के बारे में जानकारी, वेद के जो मंत्र हैं उनकी जानकारी बताना, सिखाना, संस्कार प्रदान करना, मतलब कि कैसे किससे बात करनी चाहिए, कैसे किसके साथ रहना चाहिए, ठीक है। तो संस्कार, जिसको आप लोग इंग्लिश में कल्चर बोलते हैं, ठीक है, संस्कार प्रदान करना आदि के द्वारा संस्कृत की नींव रखी गई है। तो ये पूरा सिस्टम होता था पहले की जो शिक्षा थी उसमें। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय इसका लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन कई बार आ भी चुका, तो ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है भी है कि मध्यकालीन शिक्षा क्या है, इसके उद्देश्य तथा विशेषताओं का वर्णन कीजिए। ऐसा भी क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकता है। तो बेसिक सा परिचय लिखेंगे कि मध्यकालीन शिक्षा का उद्देश्य इस्लाम धर्म के अनुरूप व्यक्तियों में विशिष्ट नैतिकता का प्रचार प्रसार करना था। मुस्लिम शासक अपनी ठीक है, विशिष्ट नैतिकता एवं संस्कृत के साथ भारत आए थे और उसे भारतीयों में भी प्रचलित करना चाहते थे। यानी कि मध्यकालीन शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य था वो जो इस्लाम धर्म था उसके हिसाब से लोगों को, मतलब कि उसके हिसाब से लोगों को बताना, उसके हिसाब से लोगों को सिखाना, मतलब सिखाना, प्रचार प्रसार करना, ताकि लोग जो है वो इस्लाम धर्म को स्वीकार कर ले, इस्लाम धर्म के बारे में जाने, उसका प्रचार प्रसार। तो मुस्लिम जो शासक थे, राजा थे, अपनी विशिष्ट नैतिकता, अपने जो उनका कल्चर था, उनके जो सिस्टम थे, उसके साथ भारत आए, मतलब कि जो उनका भाई कोई भर हर एक धर्म का, हर एक देश का अपना अपना अलग अलग रीति रिवाज होता है, अपने अलग अलग संस्कृति होती है, अलग सिस्टम होता है। तो उन्हीं सिस्टमों के साथ जो मुस्लिम शासक थे वो भारत आए थे, ठीक है, और उसे भारतीयों में भी प्रचलित करना चाहते थे। यानी कि जो दूसरे देश के मुस्लिम थे, जो दूसरे देश के धर्म के जो लोग थे, ठीक है, वो जिस चीज़ को मानते थे वही चीज़ भारत में भी लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, लोगों तक प्रचलित करना चाहते थे, उनको मनवाना चाहते थे, ठीक है, और उनको प्रचलित करना चाहते थे, ठीक है। ये बहुत बड़ा उनका उद्देश्य था। सांसारिक वैभव को प्राप्त करना भी मध्यकालीन शिक्षा का उद्देश्य था। इस बात को भी ध्यान रखेंगे। सांसारिक, ठीक है, सांसारिक वैभव को रिसीव करना, प्राप्त करना मध्यकालीन शिक्षा का उद्देश्य था। तो इस प्रकार लिखेंगे मध्यकालीन शिक्षा के बारे में परिचय और उसके उद्देश्य, बेसिक सा परिचय। बाकी आप इसके बारे में डिटेल में गूगल इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा, नहीं क्वेश्चन बैंक बुक में पढ़ लीजिएगा। कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मध्य, ठीक है, माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख समस्या क्या है। माध्यमिक शिक्षा बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। माध्यमिक शिक्षा की कुछ बहुत समस्याएँ हैं जिसके बारे में यहाँ पर जानकारी होगी आपको, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। जो बच्चे होते हैं उनको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं मिल पाती है, ठीक है, ये बहुत बड़ी समस्या है। यानी जिस हिसाब से उनकी मेंटालिटी है, जिस हिसाब से उनकी सोच है, ठीक है, उस हिसाब से उनको शिक्षा नहीं मिल पाती है। और पढ़ाई के मामले में बाकी क्षेत्रों के बच्चों से पीछे रह जाते हैं, यानी कि जो अन्य स्कूल के बच्चे हैं, प्राइवेट हैं या फिर अन्य सेक्टर के स्टूडेंट हैं, उनसे काफ़ी ज़्यादा पीछे रह जाते हैं, जो हमारे माध्यमिक शिक्षा स्कूल के जो बच्चे हैं, ठीक है, माध्यमिक शिक्षा वाले। ओके, विषयवार शिक्षकों का अभाव, यानी कि हर सब्जेक्ट का अलग-अलग टीचर होना चाहिए, ठीक है, जबकि ये माध्यमिक शिक्षा में नहीं है, मतलब कि नहीं था, मतलब कि हर एक सब्जेक्ट का टीचर शिक्षक जो है वो अलग नहीं था, ये भी बहुत बड़ी समस्या है। तो जब अलग सब्जेक्ट का अलग-अलग टीचर नहीं होंगे तो जो भाई इंग्लिश का एक्सपर्ट है उसको इंग्लिश के बारे में जानकारी, उसको मैथ के बारे में कहाँ जानकारी होगी, ठीक है। लेकिन फिर भी वो मैथ पढ़ाता है तो वो उस कॉन्फिडेंस और उस हिसाब से वो नहीं पढ़ा पाएगा जिस हिसाब से एक मैथ का टीचर पढ़ाता है। तो इससे काफ़ी समस्या होगी स्टूडेंट को समझने में भी और पढ़ने में भी। तो इसलिए ज़रूरी है कि हर एक सब्जेक्ट का स्पेशलिस्ट जो टीचर होता है वो अलग-अलग होना चाहिए, ताकि स्टूडेंट बेहिचक उसके बारे में, अपने सब्जेक्ट के बारे में, अपने टीचर से, अपने गुरु से पूछ सके, ठीक है। और ये अभाव था, इसलिए ये बहुत ही प्रमुख समस्या है, ठीक है, यानी कि अलग-अलग सब्जेक्ट के टीचर नहीं थे। अगला पॉइंट है, भारत में बहुत से सरकारी स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर विभिन्न विषयों के शिक्षक नहीं है, मतलब कि जैसे कि खेल कूद के, कंप्यूटर के, ठीक है, और प्लस मैथ के स्पेशलिस्ट टीचर नहीं है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे स्कूल अभी हैं, अभी भी हैं, करंट समय में भी हैं भारत में। इसके कारण बच्चों, आ, इसके कारण भी बच्चों की पढ़ाई प्रभावित होती है। पुस्तकालय, ठीक है, पुस्तकालय की दयनीय स्थिति, मतलब कि जो शिक्षक होते हैं वो अलग-अलग जो सब्जेक्ट के नहीं होते, इस वजह से बच्चों को कम जानकारी हो पाती है, फिर उनकी पढ़ाई पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। प्लस पुस्तकालयों का ना होना, ठीक है, जहाँ पर पुस्तक मिलती है, जहाँ पर बच्चे अपना पुस्तकालय लाइब्रेरी में जाते हैं, वहाँ पढ़ सकें, उसकी भी स्थिति जो है वो दयनीय थी, मतलब कि नामात्र के लिए नहीं थी, या फिर कहीं पर कुछ पुस्तकें होती थी बस। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी समस्या है, जिसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा अगर क्वेश्चन आए तो उम्मीद पूरी कि आएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि शिक्षा में समस्या का समाधान क्या है। भाई फिर शिक्षा में बहुत सारी समस्याएँ हैं शिक्षा को लेकर, शिक्षा में बहुत सारी कमियाँ हैं, लोगों तक पहुँच नहीं पाती है। ये शिक्षा का पैटर्न अलग-अलग है तो उसमें बहुत सारी कमियाँ आती हैं। तो शिक्षा की जो समस्याएँ हैं उनका समाधान करना हो, उसके बारे में क्वेश्चन है, क्या-क्या समाधान है, तो चलिए जानते हैं। सभी शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए, यानी कि जितने भी टीचर हैं जो बच्चों को पढ़ाते हैं उनको पहले ए, जिस भी सब्जेक्ट में स्पेशलिस्ट हैं या जिस भी सब्जेक्ट में उनको जानकारी है उसमें अच्छे से प्रशिक्षण देना चाहिए, अच्छे से उनको जानकारी होना चाहिए, ताकि वो सभी बच्चों को शिक्षण आवश्यकताओं को पूरा कर सकें। जिससे जो बच्चे जिस हिसाब से उनसे इंक्वायरी करें, जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछें, जिस हिसाब से उस टॉपिक के बारे में जानकारी पूछें, ठीक है, तो फिर वो जो टीचर है, वो जो शिक्षक है, वो उस बच्चे को आसानी से और अपने तरीके से समझा सके और उनकी आवश्यकताओं को पूरा कर सके। शिक्षकों को कक्षाओं में जाने से पहले उन्हें अच्छी गुणवत्ता वाले सेवा पूर्व शिक्षक शिक्षा कार्यक्रमों में भाग लेना चाहिए, यानी कि अच्छे अच्छे पैटर्न में, अच्छे अच्छे माहौल में रहना चाहिए टीचरों को, ठीक है। और जो पढ़ाए जाने वाले विषयों को ज्ञान तथा शिक्षण पद्धतियों के बीच ज्ञान के बीच संतुलन पैदा कर सके, यानी कि बच्चों को और स्ट्रॉन्ग कर सके और बच्चों के अंदर एक अलग क्रांति ला सके, ताकि बच्चे पढ़ने के लिए मजबूर हो जाएं और वो बहुत अच्छा करें और अपने क्लास में, अपने स्कूल में अच्छा परफॉर्मेंस करें परफॉर्मेंस करें, अगर टीचर परफेक्ट रहेगा कुल मिला के तो, ठीक है। तो पहले तो जो टीचर होती है उसकी अच्छी ट्रेनिंग होनी चाहिए, उसका अच्छा प्रशिक्षण होना चाहिए हर तरीके से, हर माहौल में। ओके, ये बहुत बड़ी इसका सलूशन है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में विश्वविद्यालय शिक्षा के मुख्य दोष, यानी कि भारत में जो विश्वविद्यालय यानी कि यूनिवर्सिटी जो है उनके मुख्य दोष क्या है, उनके बारे में जानते हैं। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के दोष हैं। नंबर एक पे है, आयोग का ललित कलाओं की शिक्षा के संबंध में मौन रहना उचित नहीं है। आयोग के स्त्री शिक्षा के संबंध में दिए गए सुझाव अधिक प्रोत्साहन वर्धक नहीं है। और अगला जो पॉइंट है, दोष है, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के धार्मिक शिक्षा के माध्यम के संबंध में प्रस्तुत सुझाव स्पष्ट नहीं है। तो ये कुछ प्रमुख दोष हैं जो कि हमेशा क्वेश्चन नहीं आता है, कभी कदार आ जाता है, तो मैंने सोचा रख देते हैं, क्या बता ही जाए, ठीक है। अगला है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, जिसको आप लोग बोलते हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है और फिर क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, इस बार भी आएंगे गारंटी फूधा, ठीक है। क्वेश्चन आएगा कि ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में लिखिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब कब आई है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति का परिचय दीजिए, ऐसे विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर आपको लिखना है कि नई शिक्षा नीति 2000 अभी रिसेंटली में जो आई है, अभी जो जल्दी राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, नई शिक्षा नीति, वो 2020 में आई है। भारत की शिक्षा नीति है जिसे भारत सरकार द्वारा 29 जुलाई 2020 को घोषित किया गया था, यानी कि जो भी रिसेंटली में जो नई शिक्षा नीति आई वो 29 जुलाई 2020 को लागू की गई है, यानी कि घोषित किया गया है, वहीं से शुरू हुई है। सन 1986 में जारी हुई ये शिक्षा नीति के बाद भारत की शिक्षा नीति में यह पहला नया परिवर्तन है। इससे पहले 2020 से पहले जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी या फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित की गई थी 1986 में जारी हुई थी, उसके बाद फिर ये 2020 में आई है। तो वही कहा जा रहा है कि उन्नीस सौ छियासी में जारी की हुई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बाद भारत की ये शिक्षा नीति का पहला परिवर्तन है 2020 वाला। यह नीति अंतरिक्ष वैज्ञानिक के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता वाली समिति की रिपोर्ट पर आधारित है, ठीक है। और बिहार में ये अभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू नहीं है, बाकी लगभग लगभग सभी जगहों पे ये लागू हो चुकी है। तो इस प्रकार लिखेंगे 2020 की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है उसके बारे में परिचय, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। और अगला प्रश्न भी बहुत ही पॉपुलर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि भारत में शिक्षा नीति कितनी बार आई, ठीक है। तो एक 2020 में आई, ये आप सभी को परिचित होंगे, अच्छे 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 से जानते होंगे, लेकिन इससे पहले भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई हैं, इनके बारे में जानेंगे कि भारत में अभी तक कितनी राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई हैं। तो चलिए शुरू करते, बहुत ही पॉपुलर बहुत ही कॉमन क्वेश्चन आपको जानना भी चाहिए। प्रथम शिक्षा नीति जो है, यानी कि सबसे पहले जो भारतीय शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति लागू की गई थी वो उन्नीस सौ अड़सठ में लागू की गई थी, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। उन्नीस सौ अड़सठ में डी एस कोठारी की अध्यक्षता में ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी थी, वहीं उसी सन में ये लागू हुई थी। और दूसरी जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है वो उन्नीस सौ छियासी में बनी थी। उन्नीस सौ अड़सठ के बाद एक राष्ट्रीय शिक्षा नीति फिर आई जो कि उन्नीस सौ छियासी में आई, ठीक है, और जो कि आई थी अड़सठ दस अठहत्तर, यानी कि करीब करीब बीस साल बाद, उन्नीस सौ अड़सठ के बाद उन्नीस सौ छियासी में आई, तो बीस साल बाद ये उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति दोबारा बनी। उसके बाद उन्नीस सौ बानबे में उसमें आवश्यकता अनुसार एक, मतलब कि उन्नीस सौ बानबे में कुछ परिवर्तन किया गया था राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है, जो कि इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। उन्नीस सौ छियासी के बाद एक राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई उन्नीस सौ बानबे में, लेकिन जो उन्नीस सौ बानबे में आई थी ये कोई राष्ट्रीय शिक्षा नीति नई नहीं थी। उन्नीस सौ छियासी में जो आई थी उसमें कुछ उन्नीस सौ बानबे में परिवर्तन किया गया, ठीक है। तो वही बताया जा रहा उन्नीस सौ छियासी में बनी और उन्नीस सौ बानबे में उसमें कुछ आवश्यकता अनुसार संशोधन भी किए गए। अब चौंतीस वर्ष पश्चात बहुत बड़े विमर्श के बाद, बहुत लंबे समय के बाद उनतीस जुलाई 1920 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में तीसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की, जो कि 2020 में लागू की गई थी, ठीक है। तो ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। क्वेश्चन आएगा उन्नीस सौ छियासी की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है उसके बारे में बताइए, ये फिर क्वेश्चन हो सकता है 2020 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में बताइए, उन्नीस सौ अड़सठ की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में बताइए। इनमें से तीनों में से एक क्वेश्चन पक्का हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा, हमेशा फंसता है, तो इस बार में फंसेगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि वैदिक काल में गुरु शिष्य, जो गुरु शिष्य है उनके संबंध पर टिप्पणी लिखिए, यानी कि वैदिक काल में जो हमारे स्टूडेंट हुआ करते थे और जो उनके टीचर हुआ करते थे उनके बीच में परस्पर क्या संबंध था, क्या रिलेट कर पाते थे, किस प्रकार उनका आपस में मेल जुलाव था, उसके बारे में जानते हैं। तो बहुत ही एक लोगों से बहुत ही गहरा संबंध होता था। जैसे कि आज के समय में एक माता या फिर एक पिता से बेटे पुत्री के समान नाता होता है, संबंध होता है, सेम वैसे ही वैदिक काल में गुरु और शिष्य का संबंध था, एक माता और एक पुत्र, एक बेटी या फिर एक पिता के समान, ठीक है।
तो ध्यान रखेंगे, इसका उत्तर लिखेंगे, वैदिक कालीन शिक्षा में गुरु शिष्य संबंध विशेष प्रकार के थे, जो कि अत्यंत मधुर थे, आत्मीय थे, यानी कि एकदम जैसे कि विश्वसनीय था, ठीक है, एवं अनुकरणीय थे। वैदिक काल में गुरु और शिष्य के मध्य भरोसे और ज़िम्मेदारी के संबंध थे, यानी कि एक दूसरे पर बहुत ही भरोसा करते थे, बहुत ही ट्रस्ट करते थे और कोई काम होता था उसको ज़िम्मेदारी के साथ निभाते थे, ठीक है। गुरु शिष्यों के साथ पुत्रवत भावना से व्यवहार करते थे, यानी कि जो गुरु थे वो अपने शिष्य से एक तरीके से जैसे उनके पुत्र हों, एक जैसे उनके बेटे हों, उस तरीके से व्यवहार करते थे। और शिष्य भी गुरु को पिता तुल्य मानकर उनकी सभी आज्ञाओं का पालन करते थे। और जो वैदिक काल के जो फिर मतलब कि जो शिष्य थे, जो बच्चे थे, स्टूडेंट थे, वो भी अपने गुरु को एक पिता के समान मानकर उनकी सभी आज्ञाओं का पालन भी करते थे, ठीक है, और उनके दिशा निर्देश मार्गदर्शन पर चलते थे। ये इस विशेष प्रकार का संबंध था गुरु और शिष्य में वैदिक काल में। इस बात को ध्यान रखें, काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ भी चुका है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, प्रस्तुत है कि जनसंख्या विस्फोटक के बारे में बताइए। जनसंख्या विस्फोटक भारतीय शिक्षा पर इस पर किस प्रभाव प्रभाव डाल रहा है, ठीक है, इसके बारे में परिचय लिखना है कि जनसंख्या विस्फोट की वजह से भारतीय शिक्षा पर किस प्रकार का प्रभाव पड़ रहा है, उसके बारे में या परिणाम आ रहा है उसके बारे में लिखना है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि यदि शिक्षा के बढ़ते क्रम में जन सॉरी यदि शिक्षा के बढ़ते क्रम से जनसंख्या वृद्धि का आकलन किया जाए तो और अच्छे परिणाम नजर आएंगे। यानी कि अगर आप जनसंख्या वृद्धि का आकलन किया जाए, ठीक है, उसके अनुसार यानी कि उसके जो अच्छे परिणाम हैं, ठीक है, उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छे परिणाम, अच्छे रिजल्ट नज़र आएंगे। यानी जिस हिसाब से शिक्षा का प्रचार प्रसार हो रहा है, जिस हिसाब से शिक्षा के जो क्रम है लोग मतलब कि उनकी संख्या बढ़ रही है लोगों की, उस हिसाब से जनसंख्या जो वृद्धि है उसके आकलन किया जाए तो बहुत ही अच्छा परिणाम निकल के आएंगे, ठीक है, अगर शिक्षा की जानकारी रहेगी लोगों को तो, ठीक है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि शिक्षा के प्रसार के चलते संपन्न और शिक्षित लोगों के अलावा आम लोगों में भी कम बच्चे पैदा करने के प्रति जागरूकता बढ़ी है। यानी कि ये नहीं कि सिर्फ शिक्षित ही जो लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, उन्होंने ही जनसंख्या जो वृद्धि है इस पर रोकथाम लगाया है, ठीक है, हम दो हमारे दो वाला पैटर्न अपनाया है, बल्कि जो थोड़ा अनएजुकेटेड हैं या थोड़ा अशिक्षित हैं, ठीक है, कम पढ़े लिखे हैं, उनमें भी काफ़ी हद तक ये जानकारी या फिर ये जो प्रोसेस है देखने को मिला है कि वो लोग भी जानने लगे हैं, जागरूक होने लगे हैं कि अगर हम कम बच्चे पैदा करेंगे तो हमारी जो जेनेटिक मतलब जो जनरेशन है वो हमारा अच्छे से अपना जीवन यापन कर पाएगा। क्योंकि भाई जिस जिस हिसाब से जनसंख्या बढ़ेगी उस हिसाब से बहुत सारे लोगों की समस्याएं भी आती हैं। देखिए जिसके एक मकान है, दो बच्चे हैं तो ठीक है, तो पता चले चार बच्चे हो गए, पाँच हो गए, तो भाई मकान तो एक ही उसमें छोटा छोटा आएगा, फिर उनके बच्चे होंगे तो वो कहाँ जाएंगे।
तो ये बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन लोग जागरूक हो रहे हैं धीरे धीरे। उसके बाद लिखना कि अब लोग आकु, ठीक है, अकुशल श्रमिक पैदा करने के बदले कुशल युक्त संतान के प्रति अग्राही हो रहे हैं। मतलब उनके कहने का मतलब ये है कि हम बच्चे ही कम पैदा करेंगे, लेकिन हम जो भी पैदा करेंगे उनको हम अच्छे से शिक्षा देंगे, अच्छे से उनको टेक्नोलॉजी की नॉलेज देंगे और अच्छे स्कूल में पढ़ाई के लिए भेजेंगे, अच्छी उनको नॉलेज दिलाएंगे, ठीक है। उसके प्रति वो लगातार अग्राही हो रहे हैं, लगातार कदम बढ़ा रहे हैं। तो इस प्रकार बेसिक से परिचय लिखेंगे इसके बारे में। अगला प्रश्न है कि माध्यमिक शिक्षा के गुण और दोष बताइए। तो माध्यमिक शिक्षा के गुण और दोष के बारे में जानते हैं। उत्तर लिखना कि मध्यकालीन शिक्षा छात्रों में नेतृत्व के गुणों का विकास करने में असफल रही है तथा जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में नेतृत्व के लिए कुशल व्यक्तियों को उपलब्ध नहीं कर सकी, अतः यह भी मध्यकालीन शिक्षा की जो है वो एक प्रमुख दोष था। मध्यकाल में छात्रों को छोटे-छोटे अपराधों पर कठोर अतिरिक्त दंड दिया जाता था। छात्र शिक्षकों से भयभीत रहते थे, यानी कि पहले का जो माध्यमिक शिक्षा का जो पैटर्न था वो था छोटे जो अपराध करते थे, छोटे जो हरकतें करते थे बच्चे, उनके लिए उनको दंड दिया जाता था, यानी कि हाथ पे, पैर पे, या फिर ठीक है बैक्स मतलब कि पैर में, ठीक है, और जिसको आप लोग हिंदी में पीठ बोलते हैं, बैक साइड, यहाँ पर स्टूडेंट को टीचर जो मारते थे ताकि वो गलतियाँ न करे, अपराध न करे, ठीक है। और वो छात्र हमेशा अपने शिक्षक से भयभीत यानी कि डरे हुए रहते थे कि कहीं अगर हम नहीं पढ़ेंगे या फिर हरकत करेंगे तो हमें दंड दिया जाएगा, हमको मार पड़ेगी, ठीक है। तो ये आप इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे, बाकी इसको आप गूगल कर लेंगे तो आपको वहाँ पर बेसिक आंसर मिल जाएगा। ये छोटा सा परिचय मैंने प्रस्तुत कर दिया ताकि आपको ध्यान रहेगा कि इस प्रकार उत्तर लिखेंगे, बाकी बना के लिख देंगे तब भी पूरे नंबर मिलेंगे। अगला प्रश्न है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि जिसको बोलते हैं यूजीसी, तो यूजीसी, यूजीसी का जो हिंदी में मतलब होता है, ठीक है, वो होता है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। यू, यू से हो गया यूनिवर्सिटी, जी से हो गया, ठीक है, ग्रांट, और सी से हो गया कमीशन। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे यूजीसी को यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, और हिंदी में बोलेंगे विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, जो कि 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को अस्तित्व में आया और विश्वविद्यालय में शिक्षण, परीक्षा और अनुसंधान के मानकों के समन्वय, निर्धारण और रख रखाव के लिए 1956 में संसद के एक अधिनियम द्वारा भारत सरकार का एक सर्वाधिक संगठन बन गया। कौन? यूजीसी यानी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। यूजीसी यानी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, यही जितने भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज हैं भारत भर में उनको यही मैनेजमेंट करने का काम करता है। कब परीक्षाएं कराना है, कब राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करनी है, कब उसमें फिर बदलाव करना है, जो भी सिस्टम है यानी कि वो, वो
विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा ही किया जाता है, यानी कि यूजीसी के द्वारा ही किया जाता है। एग्जाम्पल के रूप में जैसे कि कोई भी यूनिवर्सिटी होती है तो जितने भी उस यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले स्टूडेंट होते हैं उनकी परीक्षाएं एक साथ कराता है, ठीक है, और अपने हिसाब से कराता है। तो सेम उसी तरह विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं उनको जो भी दिशा निर्देश जारी करना है, कुछ भी बताना है तो यूजीसी जारी करता है। यानी कि जितने भी यूनिवर्सिटी हैं उन सभी का जो पिता है वो यूजीसी है। इस बात को ध्यान रखेंगे, एग्जाम्पल के रूप में इस प्रकार समझिए। अगला प्रश्न है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के प्रमुख कार्य बताइए, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी कदार आ सकता है तो पढ़ लेंगे। अगला है कि गुरुकुल शिक्षा प्रणाली के उद्देश्य बताइए, यानी कि गुरुकुल में जो शिक्षा दी जाती थी, ठीक है, उसके बारे में आपको बताना है उद्देश्य, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, भी इसको भी तैयार कर लेंगे। प्राथमिक शिक्षा की समस्याएं क्या हैं, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन कई बार आ चुका है, इसको भी पढ़ लेंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है आप लोगों के समक्ष वैदिक कालीन शिक्षा और आधुनिक शिक्षा के बारे में क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। वैदिक कालीन शिक्षा में क्या डिफरेंस है और आधुनिक शिक्षा में, इन दोनों में डिफरेंस क्या है या अंतर क्या है, ऐसा क्वेश्चन देखने को मिल सकता है जो कि बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। और मकतब से आप क्या समझते हैं, कभी कदार आ सकता है, ये भी क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता, ओके। उसके बाद है मदरसा के बारे में क्वेश्चन हो सकता है, कई बार आ चुका है ये भी क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद शिक्षा के सार्वभौमिकरण का अर्थ बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ज़्यादा समय नहीं है इसलिए हम इसका आंसर आपको एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, बाकी हम आपको सिलेक्ट करा दे रहे हैं कि इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो बाकी ये जो पीडीएफ है इसमें क्वेश्चन आंसर ही इंक्लूडेड है, जो कि आप सभी के लिए है। ये महासंग्राम पीडीएफ है। इस वीडियो को देखने के बाद या इस पीडीएफ के क्वेश्चन का आंसर तैयार करने के बाद आपको कोई अन्य वीडियो या फिर अन्य क्वेश्चन तैयार करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहीं से सारे क्वेश्चन आएंगे। बाकी आज की इस वीडियो को यहीं पर हम समाप्त करेंगे। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको हमेशा महासंग्राम वीडियो मिलती रहे। जय हिंद।